हेलो और welcome student, स्वागत है आपका KARAN sir PHARMA classes में। और आज का वीडियो बहुत ही IMPORTATANT होने वाला है। थंबनेल से आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं किस टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने वाला हूं। और इसकी रिक्वायरमेंट मुझे काफी समय से आ रही थी, क्योंकि STUDENTS मुझसे पूछना चाहते थे कि सर ये जो PHARMACEUTICAL INDUSTRY का जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होता है, यहाँ पर हमको कैसे JOB मिल सकती है, इसका क्राइटेरिया क्या होता है, यहाँ पर वर्किंग क्या होती है, सैलरी स्केल क्या होती है, INTERVIEW का प्रोसीजर क्या होता है, थोड़ा इसके बारे में बताइए। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम यही डिस्कशन करेंगे। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते और वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं गवाते और वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप PHARMACEUTICAL INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम करना चाहते हैं तो आपको क्या एजुकेशन आपकी होनी चाहिए। तो देखिए, अगर BASIC एजुकेशन की बात करें तो आपको एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना ज़रूरी है। जी हाँ, आप या तो बी PHARMA होंगे तो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि बी PHARMA जो कोर्स होता है बेसिकली जो उसका सिलेबस होता है, बी PHARMA मतलब बैचलर ऑफ PHARMACY का, उसका सिलेबस जो होता है बेसिकली वो PHARMACEUTICAL INDUSTRY के हिसाब से ही डिजाइन किया जाता है। तो सबसे ज़्यादा जो एलिजिबल कैंडिडेट होते हैं वो होते हैं बी PHARMACY स्टूडेंट। उसके बाद जैसे मैंने बोला कि रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना चाहिए, तो डिप्लोमा इन PHARMACY जो डिप्लोमा करते हैं PHARMACY से, वो भी एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होते हैं, तो वो भी PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम कर सकते हैं। बट उनके पास एक डिप्लोमा डिग्री है, तो आगे चल के जब उनकी ग्रोथ होती है 2 साल 3 साल 5 साल के बाद, तब उनको यहाँ पर दिक्कत आने वाली है। इसका मतलब है कि वो कैंडिडेट जो कि अभी डिप्लोमा इन PHARMACY कर रहे हैं और वो PHARMACEUTICAL INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम करना चाहते हैं, तो वो कोशिश करें कि डिप्लोमा के बाद वो बी PHARMACY के सेकेंड ईयर के अंदर, जी हाँ, डिप्लोमा STUDENTS अगर बी PHARMACY करना चाहते हैं तो आफ्टर डिप्लोमा वो बी PHARMACY के सेकेंड ईयर में उनको एडमिशन मिल जाएगा, और सेकेंड ईयर के बाद उनको सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर पढ़ना होता है और वो बी PHARMACY कंप्लीट हो जाती है उनकी। तो डिप्लोमा के स्टूडेंट क्या करे कि वो अपना पूरा बी PHARMACY कंप्लीट करे और उसके बाद फिर INDUSTRY में आए, क्योंकि आगे चल के उनकी ग्रोथ में उनको काफ़ी फायदा होने वाला है। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन आता है कि सर बी PHARMACY आपने बता दिया, ये तो ठीक है, बट दूसरी जो है जैसे बीएससी जो STUDENTS होते हैं, जो बीएससी कैंडिडेट्स होते हैं, क्या वो भी PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम कर सकते हैं? जी हाँ, वो भी काम कर सकते हैं, क्योंकि भारत के अंदर PHARMA INDUSTRY के अंदर बेसिकली यही दिक्कत है कि बी PHARMACY कैंडिडेट जो होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं जितनी रिक्वायरमेंट है, इसीलिए INDUSTRY जो है वो बीएससी कैंडिडेट्स को भी रिफर करती है। ठीक हो गई बात। तो यहाँ पर अगर आपका बीएससी जो है मतलब बैचलर ऑफ साइंस, अगर साइंस स्ट्रीम से है, केमिस्ट्री से है, बायोकेमिस्ट्री से है, बायोटेक्नोलॉजी से है, माइक्रोबायोलॉजी से है, मेडिसिनल केमिस्ट्री से है, या प्लेन केमिस्ट्री से है, या PHARMA केमिस्ट्री से है, तो आप जो है वो PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम करने के लिए एलिजिबल है। तो वो कैंडिडेट भी जो है वो PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर आपने तो बता दिया, बट अगर मैं मास्टर्स कर लूँ, MSc कर लूँ तो क्या होगा? तो जी हाँ, अगर आप मास्टर्स करके अगर आप प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम करने के लिए जाते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि आगे चल के आपको ग्रोथ में काफ़ी काम आएगी, क्योंकि आपके पास एजुकेशन लेवल जो है वो आपका हाई है, आपके पास ज़्यादा डिग्रीज हैं और बड़ी डिग्रीज हैं। इसीलिए जब प्रमोशन की बारी आएगी तो आपको ये जो आपके ये वाले जो पैरामीटर है एजुकेशन वाले, इनको भी देखा जाएगा। और साथ ही साथ INTERVIEW देने जब आप जाएंगे तो वहाँ पर भी अगर आप MSc हैं या आपने B.PHARMACY के बाद M pharma किया हुआ है तो वहाँ पर ये आपकी जो क्वालिफिकेशन है ये काफ़ी काम आएगी सिलेक्शन में भी। और देखिए, आप ज़्यादा बड़ी डिग्री करते हैं तो आपके पास नॉलेज भी काफ़ी अच्छा होता है, आपकी स्किल काफ़ी अच्छी होती है, तो ये आगे चल के आपकी ग्रोथ में काफ़ी काम आने वाली है। दूसरी चीज़ एक और आपके दिमाग में आ रहा होगा, खासकर मेरे B.PHARMACY के STUDENTS के लिए, कि अगर हम प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में काम करना चाहते हैं तो हमको एम PHARMACY कौन सी स्ट्रीम में करना चाहिए। तो यहाँ मैं आपको बता दूं कि आपको अगर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर काम करना है तो आपको फार्मास्यूटिक्स से एम PHARMA करना चाहिए, क्योंकि फार्मास्यूटिक्स जो है बेसिकली वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से ही रिलेट करती है, तो वो नॉलेज आपको काफ़ी काम आएगा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में। और ज़्यादातर आपको फार्मास्यूटिक्स से में से जो एम PHARMA करते हैं वो कैंडिडेट आपको प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में ही काम करते हुए मिलेंगे। तो आपको कहाँ पर एम PHARMA करनी है, फार्मास्यूटिक्स के अंदर करनी है। अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर चलिए आपने क्वालिफिकेशन के बारे में बता दिया, अब आप ये थोड़ा सा बताइए कि सैलरीज क्या होती है। देखिए, मेन जो हम NAUKRI कर रहे हैं वो तो सैलरी के लिए कर रहे हैं, पैसे के लिए कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर भारत के अंदर PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में अगर आप एज ए फ्रेशर ज्वाइन करते हैं तो आपको मिनिमम, जी हाँ, कम से कम 10,000 रुपये सैलरी मिलने वाली है। ये INDUSTRY के ऊपर डिपेंड करती है, बट मैंने आपको बता दिया कि एक छोटी सी INDUSTRY जो कि एक छोटे से प्लांट में अगर आप काम करेंगे तो मिनिमम आपकी हर महीने की तनख्वाह जो होगी वो 10,000 तो आने वाली है। फिर भी अगर आप किसी बड़ी INDUSTRY के अंदर काम करते हैं, इंडिया के जो बड़े प्लांट्स हैं या बड़ी कंपनीज हैं, जैसे सिप्ला हो गई, डॉक्टर रेड्डीज हो गई, ल्यूपिन हो गई, तो वहाँ पर ये सैलरी 13,000 या 15,000 तक पहुँच सकती है। मतलब 15,000 जो होगी वो मैक्स होगी, जहाँ पर आपको हर महीने ये सैलरी मिलेगी। देखिए क्वेश्चन ये उठ रहा होगा कि सर इतनी कम सैलरी क्यों? देखिए, क्योंकि हमारा जो INDUSTRY का जो पॉइंट ऑफ व्यू है थोड़ा सा उसको हमको समझना होगा कि INDUSTRY में के हिसाब से जो आप कॉलेज के अंदर जो चीज़ें सीखते हैं वो चीज़ें INDUSTRY के अंदर एज it is apply आप नहीं कर सकते हैं। आपको INDUSTRY में आके पहले ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। ये ट्रेनिंग जो होगी वो 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने तक चलती है। तो आप INDUSTRY के अंदर एज ए ट्रेनी ज्वाइन करते हैं। जी हाँ, आप एज ए ट्रेनी ज्वाइन करेंगे जहाँ पर आपको ये मिनिमम सैलरी दी जाएगी। ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होने के बाद, ये ट्रेनिंग पीरियड 2 महीने का तो होना ही होना है, मिनिमम ट्रेनिंग पीरियड होता है 2 महीने का, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। अगर आप अच्छी तरीके से परफॉर्म नहीं करेंगे तो ये आपका ट्रेनिंग पीरियड बढ़ता चला जाएगा। ये हो सकता है ये 6 महीने का हो जाए, 8 महीने का हो जाए और 1 साल तक भी ये ट्रेनिंग पीरियड जा सकता है। उसके बाद भी अगर आप ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, आप अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं, तो हो सकता है कंपनी आपको वहीं से बाहर कर दे। ठीक है, क्योंकि 1 साल तक अगर आपको कोई कंपनी ट्रेनिंग दे रही है और उसके उसके बावजूद भी अगर आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं तो फिर तो कंपनी आपको बाहर का रास्ता दिखाई देगी। ट्रेनिंग पीरियड एक बार आपका कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आप जाएंगे प्रोबेशन पीरियड पे। जी हाँ, ये प्रोबेशन पीरियड भी ट्रेनिंग पीरियड की तरह ही होगा। ये भी 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने या 5 महीने या 6 महीने तक हो सकता है। प्रोबेशन पीरियड तक भी आपको यही सैलरी मिलने वाली है। साथ ही साथ आपको कोई भी फैसिलिटीज़ नहीं मिलेगी, मतलब आप इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, ट्रेनिंग पीरियड पे और प्रोबेशन पीरियड पे किसी भी तरह की छुट्टी नहीं ले सकते हैं। जी हाँ, जो आपको सरकारी छुट्टी मिलती है INDUSTRY की तरफ से वही मिलेगी, बट आप अपनी तरफ से कोई भी CL या किसी भी तरह की छुट्टी नहीं ले सकते हैं। जिस समय आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा, 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने के बाद, उसके बाद फिर आप परमानेंट होंगे और परमानेंट होने के बाद फिर आप छुट्टी भी ले सकते हैं। आपको जो भी INDUSTRY की तरफ से जो फैसिलिटीज़ मिलती है वो सभी मिलेगी। आपको CL मिलेगी, PL मिलेगी, जो आपको लीव मिलती है वो सब मिलेगा, ब्रेक जो मिलता है, समर ब्रेक, विंटर ब्रेक, वो सभी चीज़ें आपको मिलेगी। साथ ही साथ आपका सैलरी इंक्रीमेंट होना भी स्टार्ट हो जाएगा। तो जब तक आप INDUSTRY के अंदर परमानेंट नहीं होते हैं तब तक आपका किसी भी तरह का जो इंक्रीमेंट है, सैलरी इंक्रीमेंट है, वो नहीं होगा। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको कंपनी जो ये BASIC सैलरी दे रही है 10,000 या 15,000, ये केवल आपको ट्रेनिंग के लिए दे रही है। आपका ट्रेनिंग पीरियड और प्रोबेशन पीरियड, मतलब कंपनी आपको ट्रेनिंग भी दे रही है और साथ में आपको पैसा भी दे रही है। ठीक हो गई बात। और काम आपसे बेस से अच्छे से अच्छा काम जो होगा वो कब किया जाएगा, मतलब आप काम करने लायक कब होंगे, जब आप परमानेंट हो जाएंगे। मगर ट्रेनिंग पीरियड में और प्रोबेशन पीरियड में आपसे किसी भी तरीके का काम नहीं लिया जाएगा। यहाँ पर आपको केवल ट्रेनिंग दी जाएगी। बट इंडियन कल्चर अलग होता है। इंडियन कल्चर के अंदर ट्रेनिंग पीरियड में ही आपसे काम लेना स्टार्ट कर दिया जाता है। जी हाँ, ट्रेनिंग पीरियड में ही आपको काम करने लायक बना दिया जाएगा, आपके सील साइन सिग्नेचर होना स्टार्ट हो जाएंगे। और ट्रेनिंग पीरियड में अगर आप कोई ब्लंडर करते हो तो आपको वहीं से कंपनी से बाहर भी निकाल दिया जाता है। ये मैंने इंडियन कल्चर आपको बताया। कायदे से क्या होना चाहिए कि ट्रेनिंग पीरियड और प्रोबेशन पीरियड पे आपको कोई training period, basically probation period में तो आप वर्किंग कर सकते हो, बट ट्रेनिंग पीरियड पे आपसे किसी भी तरह की वर्किंग नहीं लेनी चाहिए, आपको केवल ट्रेनिंग देनी चाहिए। बट इंडिया के अंदर ऐसा नहीं होता है। इंडिया के अंदर ट्रेनिंग पीरियड के अंदर ही बंदे से काम लेना स्टार्ट कर लिया जाता है, क्योंकि लोगों की कमी है, वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा होता है, लोग बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पर रिज़ाइन देते हैं, कंपनियाँ छोड़ देते हैं। तो लोगों की कमी के कारण ही ये लोग क्या करते हैं कि जो बंदे ट्रेनिंग में लगे रहते हैं, जिनको अभी ट्रेनिंग चल रही है, उनको ही वर्किंग के अंदर लेके आ जाता है कि आप काम करना स्टार्ट करो, क्योंकि वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा होता है। और यहीं पर मैंने देखा है कि लड़के सही तरीके से तैयार भी नहीं हो पाते हैं, उनका ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट भी नहीं हो पाता है, उनको वर्किंग कराई जाती है, वहीं पर वो गलतियाँ करते हैं और बड़ी बड़ी ब्लंडर मिस्टेक उनसे होती है, इंसिडेंट्स उनसे हो जाते हैं या डेविएशन उनसे हो जाते हैं और कंपनियां उनके अगेंस्ट एक्शन भी ले लेती है। यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि सर मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए इस डिपार्टमेंट में काम करने के लिए, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि मिनिमम एज जो होनी चाहिए वो 20 से 25 साल के बीच में होनी चाहिए। जी हाँ, आपने जैसे ही अपना जो है वो डिग्री कंप्लीट करी, आप INDUSTRY में जा सकते हैं और अपनी वर्किंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर एज का क्या रीज़न है। देखिए एज का मतलब ये होता है कि आपकी एज जितनी कम होगी उतने ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपको प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में जॉब मिल जाएगी एज ए फ्रेशर। जी हाँ, फ्रेशर, क्योंकि अगर आपकी एज ज़्यादा हो जाएगी तो वो फिर INDUSTRY जो होती है ना वो आपको एज ए फ्रेशर काउंट नहीं करेगी। उसका रीज़न भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए इंडस्ट्रीज फ्रेशर को इसलिए ही मौका देती है क्योंकि फ्रेशर्स यंग होते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, वो दौड़ दौड़ के काम कर सकते हैं। मतलब INDUSTRY आपसे आपकी जवानी मांग रही है। रीज़न ये है क्योंकि INDUSTRY के अंदर जो सीनियर पर्सन होते हैं, जो एक्सपीरियंस पर्सन होते हैं, जो 15 साल, 10 साल, 5 साल निकाल चुके होते हैं, उनका एनर्जी लेवल थोड़ा सा कम हो जाता है, वो दौड़ दौड़ के काम नहीं कर सकते हैं, वो बस अपना एक्सपीरियंस जो है वो फ्रेशर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो समझ गए मेरी बात को कि अगर आपकी उम्र 25 साल, 28 साल, 30 साल हो गई और उसके बाद आप सोच रहे हैं कि PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में हम लोग जाएँ और वहाँ पर हम ऐसे फ्रेशर काम करें, तो आपकी जैसे ही वो एज देखेंगे आपके बहुत ही कम चांसेस हो जाएंगे कि वो आपको जॉब दे। उसका रीज़न यही है कि उनको फ्रेशर का मतलब है यंग और डायनेमिक बंदा चाहिए। आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि अगर आपकी एज ज़्यादा है तो आप अपना फिजिक को इस तरीके से मेंटेन करें कि जो आपका INTERVIEW ले वो आपसे इंप्रेस हो जाए। बट अगर आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं, आप फिजिकली एक तरीके से देखने में ही बिल्कुल सही तरीके से आपको ऐसा लग रहा है कि अरे यार बहुत बुढ़ा हो गया है यार, तो मान के चलिए कि वो एज ए फ्रेशर आपको काउंट नहीं करने वाले हैं, आपको जॉब नहीं देंगे। अब चलिए हम ये बात करते हैं कि यहाँ पर वर्क क्या होता है, जो कि एक सबसे बड़ा जो हमारा क्वेश्चन है वो यही है कि इस प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर काम क्या होता है, तो इसके ऊपर हम डिस्कशन करते हैं। तो देखिए नाम से पता चल रहा है कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है PHARMA INDUSTRY का, मतलब यहाँ पर ड्रग का प्रोडक्शन होता होगा, ड्रग बनती होगी। बट यहाँ पर भी कुछ पेच है जिसको आपको समझना होगा। जैसे कि जो हमारी दवाइयाँ होती हैं, जो हमारी ड्रग्स होती हैं ना, वो भी अलग अलग फेजेस में होती हैं, मतलब वो एक अलग अलग फॉर्म्स में होती है। और हर डोजेस फॉर्म, जिसे हम फॉर्म्स का मतलब है इनको हम डोजेस फॉर्म बोलते हैं, और हर डोजेस फॉर्म का जो प्रोडक्शन होता है ना वो भी अलग अलग होता है। डोजेस फॉर्म पहले मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। जैसे solid dosage form, solid dosage form के अंदर आते हैं टैबलेट, कैप्सूल, पाउडर, ये सॉलिड होते हैं इसलिए सॉलिड डोजेस फॉर्म होते हैं। फिर होते हैं liquid dosage form. Liquid dosage form के अंदर आते हैं सायरप, इमल्शंस, सस्पेंशंस, मतलब जो लिक्विड फॉर्म में होते हैं वो होते हैं लिक्विड डोजेस फॉर्म। उसके बाद होते हैं semi solid dosage form. Semi solid form के अंदर आते हैं पेस्ट, क्रीम, तो ये कौन से होते हैं? Semi solid dosage form. उसके बाद होते हैं पेरेंट्रल्स, जो हमारे इंजेक्शंस होते हैं ना उनको हम पेरेंटल्स कहते हैं। तो पेरेंटल्स तो आप समझ गए, जितने भी इंजेक्शंस हमारे लगते हैं जो सीधा इंजेक्शन के थ्रू हमारी बॉडी के अंदर इंटर कर जाते हैं, they are called parenterals. और इनके भी सेपरेट डोज यूनिट होती है, मतलब इनका प्रोडक्शन भी अलग होता है, इनकी यूनिट डिफरेंट होती है। उसके बाद एक और ये डोजेस फॉर्म नहीं होते हैं, it is called API, active pharmaceutical ingredient. मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि API क्या होता है। जैसे पैरासीटामोल, API का मतलब होता है ड्रग की इफेक्टिवनेस में जो जवाबदार लोग होते हैं या जवाबदार कंपोनेंट होता है उसे हम API कहते हैं। जैसे जब आप पैरासीटामोल टैबलेट लेते हैं तो पैरासीटामोल टैबलेट के अंदर जो पैरासीटामोल है वो API है, उसके साथ में दूसरे कंपोनेंट भी ऐड होते हैं, ठीक है, जो उस टैबलेट को स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराते हैं। बट टैबलेट का जो इफेक्ट है वो पैरासीटामोल के ऊपर डिपेंड करता है। तो पैरासीटामोल क्या हो गया, API हो गया। ये पाउडर फॉर्म में होते हैं और इनका भी प्रोडक्शन होता है, इनकी एक अलग यूनिट होती है, यहाँ तक कि इंडस्ट्रीज भी डिफरेंट होती है, तो इनका प्रोडक्शन भी अलग होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया कि जो हमारी ड्रग्स होती है वो डिफरेंट डिफरेंट डोजेस फॉर्म के अंदर बनती है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में होती है। सॉलिड हो गई, लिक्विड हो गई, सेमी सॉलिड हो गई, पेरेंटल हो गई या API form में हो गई। तो इनमें से किसी भी यूनिट में आपको काम करने का मौका मिल सकता है। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन ये भी उठ रहा होगा कि सर इसमें से कौन सा ऐसा डोजेस फॉर्म है जो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है और जिसमें सबसे ज़्यादा चांसेस है। तो जी हाँ, सॉलिड डोजेस फॉर्म जो होता है, टेबलेट, कैप्सूल, पाउडर्स, ये सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनते हैं। और अगर आप ऐसे भी देखेंगे तो जितने भी डॉक्टर्स अगर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे कोई भी ड्रग, तो सबसे ज़्यादा वो आपको सॉलिड डोजेस फॉर्म में ही ड्रग को प्रिस्क्राइब करते हैं, मतलब टेबलेट और कैप्सूल के फॉर्म में ही वो ड्रग को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जो डोजेस फॉर्म प्रोड्यूस होता है या सबसे ज़्यादा जो डोजेस फॉर्म की यूनिट होती है प्रोडक्शन की, वो सॉलिड डोजेस फॉर्म की होती है। तो यहाँ पर आपको JOB लगने के बाद जिस यूनिट में आपको काम करने का मौका मिलेगा वो सॉलिड डोजेस फॉर्म ही होने वाली है, मतलब टेबलेट और कैप्सूल ही आपको बनाने होंगे। दूसरी चीज़ एक और आपके दिमाग में हो रहा होगा कि सर पेरेंटल का आपने नाम लिया तो पेरेंटल के लिए क्या होता है। तो देखिए मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, फिर इसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो अलग से बना देंगे, पेरेंटल डिपार्टमेंट या पेरेंटल प्रोडक्शन में कैसे JOB मिलती है और वहाँ का क्या वर्किंग कल्चर होता है। बट एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इंडिया के अंदर पेरेंटल PREPARATION काफ़ी कम क्वान्टिटी में बनती है, क्योंकि इसकी जो गाइडलाइन होती है वो काफ़ी टफ होती है, तो हर किसी की बस की बात नहीं है कि वो पेरेंटल का प्रोडक्शन कर दे। बट यहाँ पर मैं आपको चीज़ बता दूं कि अगर पेरेंटल में आपको मौका मिलता है तो भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर सारा काम ऑटोमेटिक होता है, मतलब दूसरे प्रोडक्शन के हिसाब से यहाँ पर बहुत ज़्यादा काम ऑटोमेटिक होता है और यहाँ पर साफ़ सफाई का और क्लीनलीनेस का बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। उसके अलावा API की बात करें, एक्टिव PHARMACEUTICAL इंग्रेडिएंट, तो इंडिया के अंदर ऐसी बहुत ही कम इंडस्ट्रीज़ हैं जो API भी बनाती हैं और दूसरे फॉर्मुलेशन भी बनाती हैं। API की सेपरेट इंडस्ट्रीज़ है इंडिया के अंदर। जी हाँ, अगर आपको प्रोडक्शन में काम करने का मौका मिलता है API के अंदर तो वो अलग ही प्लांट। इंडिया के अंदर API जो प्रोड्यूस होता है वो पूरी सेपरेट इंडस्ट्रीज होती है, मतलब अगर आप API plant के अंदर काम करने जाएंगे तो आपको API में मौका मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि आप किसी प्लांट में INTERVIEW देते हैं और वो आपको API में फेंक देंगे। ऐसा बहुत ही कम रीज़न है। मैंने आपको बताया कि ऐसी बहुत ही कम इंडस्ट्रियाँ हैं इंडिया के अंदर जो API भी प्रोड्यूस करती हैं और फॉर्मुलेशन भी बनाती हैं। अगले क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर अब यहाँ पर आपने बता दिया कि यहाँ पर ऐसी ऐसी यूनिट्स होती हैं, इनमें से किसी भी यूनिट में हमको काम करने का मौका मिल सकता है, बट काम होता क्या है? तो आपको बता दूं कि यहाँ पर जब ड्रग का प्रोडक्शन होता है, एग्जाम्पल हम ले लेते हैं सॉलिड डोजेस फॉर्म का, टेबलेट का हम एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर जितना भी प्रोडक्शन होता है बेटा वो मशीन के थ्रू होता है। जी हाँ, ये सारी मशीनरी के थ्रू होता है। आपको बस उन मशीन्स को ऑपरेट करना होता है और सभी अलग अलग फेजेस में वो प्रोडक्शन होता है। आपको बस एक फेज के अंदर NAUKRI मिलती है।
ठीक है, इसको मैं आगे और भी क्लियर करूंगा, बट प्रोडक्शन जो होगा वो मशीन्स के थ्रू होता है और ये सारी मशीन्स ऑटोमेटिक होती हैं। आपको बस इन मशीन्स को ऑपरेट करना होता है। आपको पहले से ही स्पेसिफिकेशन या SOPs जो होती है वो दे दी जाती है, उन SOPs को फॉलो करते हुए ही आपको मशीन्स को ऑपरेट करना है और प्रोडक्शन को कंटिन्यू करना है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपको कंप्लीट प्रोडक्शन नहीं करना होता है। प्रोडक्शन जो होता है वो अलग अलग फेजेस के अंदर होता है और उसमें से किसी एक फेज में आपको काम करना होता है। एग्जाम्पल के लिए टैबलेट ले लेते हैं। टैबलेट का जो प्रोडक्शन होता है उसकी डिफरेंट डिफरेंट फेजेस होती हैं, तो हम फेज के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे पहली फेज जो होती है वो उसे हम बोलते हैं पल्वराइजेशन, जिसमें हम मिक्सिंग करते हैं API के साथ में अदर एडिटिव्स को ऐड करते हैं, एक मिक्सचर करके एक पाउडर बनाते हैं। उसके बाद उसकी होती है सीविंग। सीविंग का मतलब होता है हम उसको छानते हैं, जो पाउडर बना है उसको हम सही पार्टिकल साइज के अंदर छानते हैं, उसे हम सीविंग कहते हैं। ये भी एक फेज होती है। उसके बाद होती है वेइंग, उसको हम वजन करते हैं। ये तो सीविंग से ही जुड़ा हुआ काम है, जो सीविंग करेगा वही उसका वजन भी कर लेगा। उसके बाद होती है उसकी ड्राइंग, हम उसको ड्राई करते हैं, उसके अंदर जो मॉइस्चर है उसको हम हटाते हैं। उसके बाद होता है ग्रेनुलेशन, पाउडर को हम ग्रेनुअल्स फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, ग्रेनुअल्स की मिक्सिंग होती है, उसको प्रॉपर वे में मिक्स किया जाता है। उसके बाद टेबलेट को पंच करके, मतलब पाउडर जो होता है पाउडर को हम पंचिंग करते हैं, जिसे हम कंप्रेशन भी कहते हैं। कंप्रेस करके उसको एक टेबलेट के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, हमारी टेबलेट बन जाती है। टेबलेट के बाद हम उसकी कोटिंग कर देते हैं और कोटिंग के बाद हम उसकी पैकेजिंग कर देते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट फेजेस होती हैं, इनमें से किसी भी एक फेज में आपको JOB मिल सकता है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पर जितनी भी फेजेस है उसमें से किसी एक फेज को आपको ऑपरेट करना होता है। या तो आपको कंप्रेशन या टेबलेट पंचिंग हो रही है वहाँ मौका मिल जाएगा, वेइंग में मौका मिल जाएगा, मिक्सिंग में आपको मौका मिल जाएगा, कोटिंग में मिल जाएगा, पैकेजिंग में मिल जाएगा। किसी भी एक फेज के अंदर आपको वर्क करना होता है, एक ही मशीन को आपको ऑपरेट करना होता है, सारी मशीनों को आपको ऑपरेट नहीं करना होता है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को IPQA के द्वारा मॉनिटर किया जाता है। IPQA department का फुल फॉर्म होता है in process quality assurance department. इन लोगों की देखरेख में ही प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लोग जो होते हैं वो काम करते हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगले वीडियो के अंदर हम IPQA के ऊपर डिस्कशन करेंगे कि IPQA में JOB कैसे मिलती है, वहाँ का वर्किंग कल्चर क्या होता है। बट यहाँ पर ये चीज़ हमको जानना बहुत ज़रूरी है कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के ऊपर निगरानी रखने के लिए जो डिपार्टमेंट होता है वो होता है IPQA department. उसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जी हाँ, खासकर PHARMA INDUSTRY के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर बॉयज़ को प्रेफरेंस दी जाती है। जी हाँ, बॉयज़ यहाँ पर ज़्यादा काम करते हैं, गर्ल्स यहाँ पर कम मिलेंगे आपको। रीज़न ये होता है कि यहाँ पर फिजिकल एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा होती है और यहाँ पर फिजिकल स्ट्रॉन्ग लोगों की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि मशीन्स को ऑपरेट करना है, पूरे टाइम यहाँ पर आपको खड़ा रहना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स को फिल करना पड़ता है मैनुअली। तो यहाँ पर गर्ल्स जो है वो फिजिकली स्ट्रॉन्ग ना होने की वजह से यहाँ पर गर्ल्स को काफ़ी कम मौका मिलता है काम करने का, बॉयज़ को ज़्यादा मौका मिलता है। तो ये जो डिपार्टमेंट होता है ये बॉयज़ के लिए ही होता है और यहाँ पर आपको ज़्यादातर बॉयज़ ही काम करते हुए मिलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि सर आपने जैसे बताया है कि यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ होता है, मशीन्स का यूज़ होता है, ये मशीन्स क्या होती है? क्योंकि जो प्रोडक्शन हो रहा है उसके डिफरेंट डिफरेंट फेजेस हैं, सभी में अलग अलग मशीन्स का यूज़ होता है। मतलब कंप्रेशन मशीन का यूज़ किया जाता है, पैकेजिंग मशीन का यूज़ किया जाता है, कोटिंग मशीन का यूज़ किया जाता है, मिक्सर्स भी होते हैं, ड्रायर्स भी होते हैं। तो ये मशीन्स कौन कौन सी मशीन्स यहाँ पर यूज़ की जाती है, तो देखिए ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, जहाँ पर क्योंकि एक तरह की मशीन नहीं है, मशीन्स के टाइप्स होते हैं। मिक्सर्स भी कई टाइप के हैं, कंप्रेशन मशीन के कई टाइप्स हैं, कोटिंग के जो कोटर्स होते हैं उनके भी काफ़ी टाइप्स होते हैं। तो उसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे और वहाँ पर आप सिस्टमेटिक वे में हर मशीन्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे और उनके टाइप्स के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। ठीक है, बात होगा तो सबके लिए एक सेपरेट वीडियो फिर हम एक और बनाएंगे, इसमें कोटिंग मशीन के ऊपर एक अलग सेपरेट वीडियो होगा, कितने टाइप की कोटिंग मशीन होती है, कितने टाइप के मिक्सर्स होते हैं, तो उसका एक हम अलग से वीडियो बनाएंगे। अगर हम यहीं पर डिस्कशन करेंगे तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। बट अगर आप चाहते हैं कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पे आप लिख सकते हैं, आगे आने वाले समय में मैं उसके ऊपर एक सेपरेट सीरीज बना दूंगा। अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर INTERVIEW कैसे होते हैं, क्या सिलेक्शन का प्रोसीजर होता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप प्रॉपर वे में वेल क्वालिफाइड हैं, जो मैंने आपको क्वालिफिकेशन वीडियो के स्टार्टिंग में बताई थी, तो देखिए INTERVIEW का प्रोसीजर बिल्कुल सिंपल होता है। या तो आप डायरेक्ट INDUSTRY में जाके INTERVIEW दे सकते हैं, या इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो इंडिया के कई बड़े बड़े शहरों में इंटरव्यूज़ को ऑर्गेनाइज करती हैं, उनकी जानकारी वो न्यूज़पेपर के अंदर और कई ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर वो जानकारियां देती हैं। साथ ही साथ वो अपने ऑफिशियल पोर्टल के अंदर भी इसकी जानकारी देती हैं, मतलब जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर भी आपको जानकारी मिल जाएगी कि INTERVIEW कहाँ होने वाले हैं, कब होने वाले हैं, किस डिपार्टमेंट के होने वाले हैं, क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मेंशन होगी। तो अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन है और अगर आप उस एरिया के आसपास रहते हैं तो आप वहाँ पर जाके INTERVIEW दे सकते हैं। आपको बस अपना रिज्यूमे ले जाना है, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर ले जाने हैं, उन सभी डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया जाएगा, आपका रिज्यूमे वहाँ पर जमा हो जाएगा और आपका INTERVIEW ले लिया जाएगा। अगर आप वहाँ पर आप सिलेक्ट होते हैं तो INDUSTRY के HR department के द्वारा आपके रिज्यूमे में जो मोबाइल नंबर लिखा हुआ होगा उस मोबाइल नंबर पर कॉन्टैक्ट किया जाएगा, मतलब आपको कॉन्टैक्ट किया जाएगा और आपको बता दिया जाएगा कि आपको कब INDUSTRY में जाना है और अपना वर्किंग स्टार्ट करनी है, या आपका जो भी मेल आईडी होगा उसके थ्रू भी बता दिया जाएगा। बट ज़्यादातर चांसेस जो होते हैं वो डायरेक्ट HR जो होता है वो रिज्यूमे में जो फ़ोन नंबर मेंशन होता है उसी के थ्रू वो आपको बताएगा कि आपका सिलेक्शन हो गया है। तो बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है INTERVIEW की, डायरेक्ट INTERVIEW होते हैं, किसी टाइप का एग्जाम नहीं होता है। हाँ, कई बार ऐसा होता ज़रूर है कि जब बहुत ज़्यादा कैंडिडेट आ जाते हैं INTERVIEW के लिए तो वो एक एग्जाम, एक छोटा सा टेस्ट लेते हैं, रिटन टेस्ट। जी हाँ, राइट, रिटन टेस्ट होते हैं, 50 MCQ पूछे जाते हैं। उस 50 MCQ की एक कट ऑफ दे दी जाती है कि 30 नंबर या 35 नंबर आपको लाने हैं। जो पर्सन 35 नंबर तक स्कोर कर लेते हैं 50 में से, उनका फिर INTERVIEW ले लिया जाता है। तो ऐसा भी होता है। तो या तो डायरेक्ट INTERVIEW हो जाएगा या पहले आपका एक टेस्ट लिया जाएगा, मॉक टेस्ट या MCQ question का पेपर लिख कराया जाएगा, और उसके बाद जो जिनके नंबर जो होंगे वो ज़्यादा आएंगे कट ऑफ के हिसाब से, उनका फिर INTERVIEW होगा।
क्वेश्चन ये भी उठ रहा होगा कि सर INTERVIEW के अंदर किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर INTERVIEW में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे रिलेटेड मेरे पहले से ही काफ़ी वीडियोस आ चुके हैं। उन वीडियोस के अंदर मैंने क्वेश्चंस के साथ साथ आंसर्स भी बताए हैं, तो आप मेरे चैनल पे जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं और अपने इंटरव्यूज़ की PREPARATION कर सकते हैं। ये वीडियो हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट से मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस तरह के वीडियोज़ और बनाऊँ तो आप मुझे सजेशन दे सकते हैं। आगे आने वाले समय में मैं आपके दिए हुए सजेशंस में जो आपने टॉपिक दिए हैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। वीडियो देखने के लिए thank you very much. आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और यूं ही बने रहिए मेरे साथ।